हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Swadist Chulha में। तो आज मैं लेके आई हूँ हमारे Uttarakhand में बनाई जाने वाली खीरे और urad daal ki badiyan। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारी बड़ियाँ है जिसे आप देख सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने दो जो है खीरे लिए हैं, यानी दो किलो के आसपास हमने यहाँ पे खीरा लिया हुआ है। तो जो है बड़े-बड़े खीरे होते हैं ये। तो इस तरीके से हमने बीच से उसका जो है दाना निकाल कर इसको हमें कद्दूकस कर लेना है। और साथ ही साथ उसी का आधा हमने यहाँ पे जो है urad daal ली हुई है, यानी एक किलो के आसपास हमने urad daal यहाँ पे भिगा ली थी और अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। इसके बाद जो है मिक्सी जार में हमने इसको बिना पानी डाले जो है बारीक बारीक अच्छे से पीस लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी दाल जो है urad daal पिस चुकी है। तो इसी तरीके से सारी urad daal को जो है हमें पीस लेना है। तो ये urad daal हमने पीस ली है। तो यानी जितना हम अगर जैसे खीरा लेते हैं तो उसका आधा हमें दाल यहाँ पे लेना होता है। सपोज़ अगर हमने दो किलो खीरा लिया हुआ है तो आ, एक किलो के आसपास हम जो है यहाँ पे urad daal लेंगे, और एक किलो खीरा है तो आधा किलो हम यहाँ पे urad daal लेनी है हमें। तो इस तरीके से अभी खीरे का सारा पानी हम निचोड़ के निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से सारा खीरा जो है पानी हमें निकाल लेना है। और इसके बाद जो है यहाँ पे हमें जो हमने urad daal पीसी हुई थी इसको हम डाल देंगे। तो अच्छे से जो है अब हमें दोनों को यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे जो हमें थोड़ा फेंटने में टाइम देना होता है इनको, और ये जो काम है ये हाथों से ही अच्छी तरीके से हो सकता है। और क्योंकि urad daal काफ़ी चिपकी हुई स्टिकी रहती है तो इसे अगर हम हाथों से फेंटते हैं तो ये जो है अच्छे से फेंट पाता है। तो इस तरीके से काफ़ी मतलब अच्छे से हमें फेंट लेना होता है पाँच सात मिनट। और फेंटने के बाद चेक करने के लिए एक बार अगर हम एक कटोरे में जैसे पानी लेते हैं और उसमें इसको डालेंगे तो ये तैरने लगता है। तो इससे हम आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ ये हमारी दाल और जो है जो हमने kakdi जो कोरी हुई थी या खीरा जिसे बोला जाता है उसे कोरा हुआ था वो अच्छे से मिल जाता है। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमें अच्छे से बहुत अच्छे से इसको जो है फेंट लेना है। जितना अच्छा हमारा फेंटा रहेगा तो उतनी अच्छी हमारी जो है बढ़िया बनती हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से हमारे यहाँ पर फट जो है हमने फेंट लिया है हाथों से। तो इसी तरीके से अच्छे से हमें जो है कंसिस्टेंसी के साथ लगातार मतलब अच्छे से तो इस तरीके से हमें इसको फेंट लेना है। तो ये अच्छे से हमने इनको मिक्स कर लिया है दोनों को। अब जो है हम डालेंगे आगे को बढ़िया।
तो जब हम बड़ी बनाते हैं तो हमें जो है अच्छी धूप की ज़रूरत होती है, यानी जब भी हम बड़ी बनाएँ तो पहले हमें मौसम का जो है देख लेना चाहिए कि बादल वगैरह तो नहीं होने वाले हैं। तो अगर जब मौसम हमारा साफ़ है उसी के बाद जो है हमें बड़ी वाला कार्यक्रम करना चाहिए, क्योंकि इसको सूखने के लिए अच्छी धूप चाहिए। दो दिन भी अगर अच्छी धूप मिल जाती है तो बढ़िया तैयार हो जाती हैं। कम से कम दो दिन की धूप इसको ज़रूर चाहिए। तो ये तैयार है, फेंट लिया है हमने अच्छे से काफ़ी। अब हम जो है इसको यहाँ पे एक यहाँ पे हमने वाइट पॉलीथीन इस तरीके सीट ली हुई है, तो आप भी सीट ले सकते हैं, या फिर अगर बर्तन में आप डालना चाहें, स्टील की कोई बर्तन है या आपके पास प्लेट है या टीन है, तो किसी भी तरीके से किसी भी चीज़ में आप डाल सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें हम पहले लेकिन हमें जो है ऑयल इसमें लगा लेना है। तो इस तरीके से ऑयलिंग आप कर लेंगे, चाहे तो एक कपड़े से लेके आप ऑयलिंग कर सकते हैं, किसी ब्रश से आप ऑयल कर सकते हैं यहाँ पे। तो अच्छे से ऑयल हमें कर लेना है ताकि हमारी बड़ियाँ जो है इसमें चिपके ना। तो अब हम यहाँ पे बढ़िया बनाएंगे। तो बड़ी बनाते समय हमें ध्यान रखना है, छोटा-छोटा ही साइज़ लेना है, बहुत ज़्यादा एकदम बड़ा नहीं लेना है, क्योंकि छोटी साइज़ की क्या होता है कि खाने के लिए भी अच्छी होती है और साथ ही साथ जब हम बनाते हैं इसको तो ये सूख भी जाती है जल्दी से, बहुत ज़्यादा समय सूखने में नहीं लेती है। तो इस तरीके से छोटा-छोटा साइज़ की बढ़िया हमें बना लेनी है। साथ ही साथ बड़ी में हमने यहाँ पे कुछ मिलाया तो नहीं है, और कई लोग इसमें जैसे काली मिर्च वगैरह मिलाते हैं और अजवाइन मिला लेते हैं, तो मसाले वाली बड़ी वो हो जाती है, मिर्च डाल लेते हैं, बट हमने यहाँ प्लेन बढ़िया बनाई है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे डाल लिया है। तो आज का दिन अगर धूप तेज़ रहती है तो अच्छी तेज़ धूप में बढ़िया एक दिन में सूख जाती हैं, फिर कल हम इसे नेक्स्ट डे में पलट देंगे। तो उससे क्या होगा कि बढ़िया दो दिन में हमारी तैयार हो जाती है। उसके बाद दो तीन दिन धूप और दिखा दीजिए, तो चार पाँच दिन अगर अच्छे से हम धूप दिखा लेते हैं इसको तो हमारी बढ़िया एकदम से तैयार हो जाती हैं। तो ये तो थी हमारी Uttarakhand में जो है kakdi या खीरे की बड़ी बनाने की विधि। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो इसी तरीके से आगे भी मैं आप लोगों के लिए इसी की रेसिपी और भी तरीके की बड़ियों की तरीके रेसिपी जो है लेके आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।